दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Mains Education यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप लोगों को B.a.3rd year वाले विद्यार्थियों के लिए लेकर आ चुका हूँ foundation course का पेपर नंबर सेकेंड, पर्यावरण अध्ययन। पर्यावरणीय अध्ययन का ये पेपर है। इस पेपर में जितने भी खंड हैं सारे खंड आप लोगों को मैं बताऊंगा, एक एक करके क्वेश्चन पर आप ध्यान देंगे। foundation course है और विषय पर्यावरण अध्ययन, B.a.3rd year regular private ATKT सभी के लिए है। आप देख सकते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न है सबसे पहले तो, ठीक। और वस्तुनिष्ठ प्रश्न ये यहाँ पर आ चुके हैं आप लोगों के। एक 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 जो प्रश्न है उन सभी प्रश्नों को आप अच्छे से हल करेंगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम पहले प्रश्न से। देखिए दोस्तों, पहला आपका जो प्रश्न है वो इस प्रकार है। इकाई एक से लिया गया प्रश्न है, जैव विविधता को समझाइए, ठीक है। जो फर्स्ट यूनिट है ना, उस फर्स्ट यूनिट का ये प्रश्न आप याद करके जाइए, ठीक है। और अथवा में ये याद करिएगा, पर्यावरण संरक्षण एवं जन जागृति में अंत संबंध बताइए। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहेगा आप लोगों का वो रहेगा, आणविक प्रदूषण पर नियंत्रण के उपाय बताइए। अथवा में ये याद करके जाना है आपको, आपदा प्रबंधन को समझाइए। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूखे के प्रभाव बताइए। अथवा में है सौर ऊर्जा तथा उसकी विशेषताएं बताइए। ये तीसरी इकाई का है, इकाई थर्ड, ठीक है, इकाई थर्ड का है। इसके बाद में इकाई फोर्थ में से आपको क्या याद करना है, याद रखिए, ऊर्जा संरक्षण के लिए आम उपभोक्ता को जागरूक करने की आवश्यकता है, टिप्पणी लिखिए। इसके बाद में इसका जो अथवा है उस अथवा में आप लोगों को याद रखना है आणविक प्रदूषण पर नियंत्रण के उपाय और आपदा प्रबंधन को समझाना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व आहार समस्या पर एक टिप्पणी लिखिए। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की मुख्य विशेषताएं बताइए। और इसके बाद में सूचना प्रौद्योगिकी एवं पर्यावरण संरक्षण में संबंध बताइए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहेगा आप लोगों का वो रहेगा, देख सकते हैं, पर्यावरण को परिभाषित कीजिए, मैं इसके महत्व को विस्तार समझाइए। ये सबसे मोस्ट प्रश्न है, आईएमपी लगाकर आप बिल्कुल इसको याद करिएगा। पर्यावरण को परिभाषित कीजिए और इसके महत्व, पर्यावरण संरक्षण में जन भागीदारी बढ़ाने के लिए क्या कदम उठाए जाने चाहिए, ये भी आपको इसमें बताना है।
इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये है, बाढ़ के कारण तथा रोकथाम के उपायों को समझाइए। मतलब बाढ़ क्यों आती है और इसको हम कैसे कम कर सकते हैं, कैसे रोक सकते हैं ऐसे। वायु प्रदूषण के दुष्प्रभावों की विवेचना कीजिए। तो वायु प्रदूषण भी आप लोगों को अच्छी तरह से पढ़ के जाना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको याद रखना है, नगरों की ऊर्जा समस्या पर प्रकाश डालिए, जल संरक्षण को विस्तार से समझाइए। और इसके बाद में मनुष्यकृत भूस्खलन को परिभाषित कीजिए, मनुष्यकृत भूस्खलन के घटकों का वर्णन कीजिए और प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण में मनुष्य की भूमिका की विवेचना बताइए, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन ये रहेगा आप लोगों का, ये ध्यान दीजिएगा, पर्यावरण संरक्षण कानून को विस्तार से समझाइए, ठीक है। Explain in details the environment protection act. जैव विविधता संरक्षण में किस प्रकार, मतलब कि जो जैव विविधता संरक्षण है वो किस प्रकार किया जा सकता है, इसके बनाए गए कानून का आपको वर्णन करना है। तो B.a.3rd year वालों के लिए ये पर्यावरण का पेपर मैंने आपको बता दिया है। इसी प्रकार से आप इसको याद करके जाइए, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें से आपको देखने को मिलेंगे। और ये 2017 में पूछा गया पेपर था, ठीक है। सारी यूनिट, जिस जिस भी यूनिट से जो जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो यूनिट भी इसमें इंक्लूड कर दी है कि फर्स्ट यूनिट है कि सेकंड यूनिट है, थर्ड है या फोर्थ है, इस प्रकार से। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको और भी पेपर की आवश्यकता है तो कमेंट करके हमें बता देना, आपके लिए और भी वीडियोस उपलब्ध करवा देंगे। इसी के वीडियो सेक्शन में आप जो कमेंट सेक्शन दिया गया है उसमें आप लोग कमेंट कर सकते हैं और बता दीजिए, आपको सब्जेक्ट का पेपर मिल जाएगा हमारे इसी चैनल पर। Thanks for watching, take care all of you.